नमस्कार दोस्तों मैं सोनूर आप देख रहे हैं टेक्निकल सोनूटिक चैनल दोस्तों वीडियो बहुत ही यूजफुल है इस वीडियो में अभी देखे यहाँ पे बेसिन का ये टैप दिखाए दिखाए दिरहा है जो कि आप देख सकते हैं पूरी तरह से यहाँ पी काला हो जो टैप है इसके उपर यानि कि जो भी पॉलीस होगा क्रोम का पॉलीस वह जाएगा नहीं और नहीं यहां पर किसी भी प्रकार का रफ आएगा रफ का मतलब टैप के उपर कई लोकल क्लीनर क्या होता है जब आप उससे साब करते हैं तो यहां पर रफ आ जाता है और श्टार्टिंग में तो चमकता है लेकिन कुछ दिनों के बाद वो उससे भी खराबालात हो जाता है और भी ज्यादा गंदा दिखता है लेकिन यहां पर यह सुमानी की तरफ से आ रहा ह सोमानी वाद फिटिंग ब्रास ब्यूटी सालूशन बीफोर पहले दिखे यहां पर सिंबल भी दिखाया गया है पहले कितना काला है बाद में यह सफ़ेद हो गया इस तरह से पूरा साफ हो गया है अब चलिए इसको साफ करने का प्रोसेस मैं बताता हूं देखें काफी ज्या से ही यहां पर मैं गिरा रहा हूं अब थोड़ी दिन में यहां पर बबल गिरना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है यह जो गंदगी है यह फूल जाएगा उसके बाद यह पूरा साफ हो जाएगा साफ करने के लिए किसी भी तरह का कॉटन का कपड़ा अप लेंगे कॉटन कि पूरा साफ हो जाएगा मैं करके आपको दिखाता हूं दिखें यहां पर मैं डाल दिया हूं अब इसको देखें मैं कर रहा हूं अभी पूरा साफ हो जाएगा क्या हूं अपाँ लाहा हूं अब देखे यहां पर यह जो टैप है ना देखे पूरा क्लीन हो गया है और मैं आपको बता दू यह लोकल टैप है लेज लिखा हुआ है लोकल टैप है पालीश जो है इसमें दूस्तों चमकने वाला जादा नहीं है इसलिए यहां पर यह बस इतना ही चमका है ठीक है पूरा क क्लीन हो गया है अब दिखें तो इसी तरह से क्लीन हो जाएगा आपका जो भी टैप होगा वाल मिक्सर हो जितना भी फिटिंग हो जिसके उपर क्रोम का पालिस होगा न वो पूरा साफ हो जाएगा देख सकते हैं यहां पर पूरा क्लीन हो गया है सुमानी की तरफ से है दोस्त 90 पर लिखा हुआ है इसको अब दुकान से भी परचेज कर सकते हैं ठीक है सोमानी का है ये बस आज का वीडियो पूरा हुआ मिलता हो फिर किसी अगले वीडियो में ने डाप्टर के साथ